JagranJosh dot com के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में आपको हम army public school teacher recruitment 2020 के बारे में बताएंगे, जहां पर कुल 8000 वैकेंसीज निकाली गई हैं। PRT यानी कि Primary Trained टीचर्स के लिए, TGT यानी कि Trained Graduate टीचर्स के लिए और PGT यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स के लिए। आपको बता दें ये notification Army Welfare Education Society AWES की तरफ से जारी किया गया है। इस notification के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको बता दें अगर इस Article को आप हमारी वेबसाइट पर पढ़ना चाहते हैं तो आप डिटेल में पढ़ सकते हैं। आपको विजिट करना होगा हमारी website W W W dot Jagran Josh dot com पर। इसके अलावा हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको इस Article का लिंक प्रोवाइड किया हुआ है, आप वहां से भी चेक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं Important Dates के साथ इस रिक्रूटमेंट के बारे में। यहाँ पर दोस्तों आपको बता दें कि अप्रॉक्सीमेटली 8000 टीचर्स के लिए 137 Army Public स्कूल्स में ये रिक्रूटमेंट के लिए notification जारी की गई है। तो Important Dates अगर आप देखें यहाँ पर, तो रजिस्ट्रेशन की जो शुरुआत है वो 1 अक्टूबर 2020 से हो गई है और लास्ट डेट रजिस्ट्रेशन के लिए 20 अक्टूबर 2020 शाम को 5 बजे तक रहेगी। ऑनलाइन एडमिट कार्ड्स 4 नवंबर 2020 से जो है आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये टेंटेटिव डेट है, आपको बता देते हैं। और डेट जो है ऑनलाइन एग्ज़ाम के लिए वो 21 और 22 नवंबर 2020 को होगा। रिज़ल्ट जो है 2 दिसंबर 2020 को टेंटेटिवली निकाला जाएगा। कुल पोस्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं, 8000 टीचर्स के लिए पोस्ट निकाली गई हैं। आपको बता दें PGT, TGT और PRT पोस्ट के लिए education Qualification क्या चाहिए होगी, तो PGT के लिए आपको बीएड होना चाहिए और साथ ही साथ आपके पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए मिनिमम 50% मार्क्स के साथ। इसी तरह से TGT के लिए बीएड और ग्रेजुएशन विद 50% मार्क्स और PRT के लिए बीएड और 2 साल का डिप्लोमा ग्रेजुएशन और ग्रेजुएशन विद 50% मार्क्स। आपको बता दें एज लिमिट फ्रेशर्स के लिए बिलो 40 इयर्स है और एक्सपीरियंस्ड के लिए बिलो 57 इयर्स है। CTET और TET is not mandatory for appearing in online screening test, तो आपको ये ध्यान देना होगा, ज़रूरी नहीं है कि आपने CTET किया हो या फिर TET किया हो। Selection Procedure क्या होगा Army Public स्कूल के PGT और TGT और PRT पोस्ट के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो आपको बता दें कि आपको एक ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट किया दिया जाएगा और साथ उसके बाद इंटरव्यू होगा और आपकी जो टीचिंग स्किल्स हैं उसका इवैल्यूएशन किया जाएगा। अब दोस्तों Army Public स्कूल के एग्जाम पैटर्न के बारे में बात करते हैं तो देखिए यहाँ पर हमने आपको बताया हुआ है पोस्ट क्या है, पेपर ए, मैक्सिमम मार्क्स और टाइम कितना होगा। तो यहाँ पर PGT और TGT के लिए सेम पेपर है। तो पेपर ए में आपसे general awareness, mental ability, English comprehension, educational concepts and methodology, inclusive education और IT जो कि 90 मार्क्स का होगा। पार्ट बी में आपसे स्पेसिफिक जो आपका सब्जेक्ट होगा उससे रिलेटेड आपके सवाल आएंगे, जो कि 90 मार्क्स के होंगे। कुल मिला के 3 घंटे का पेपर होगा। इसी तरह से PRT के लिए पार्ट ए में general awareness, mental ability, English comprehension, educational concept and methodology, inclusive education, IT, जो कि 90 मार्क्स होगा और ये 1 आवर 30 मिनट्स का पेपर होगा। साथ ही साथ आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 1/4 की ईच रॉन्ग आंसर्स के लिए नेगेटिव मार्किंग होगी। कैंडिडेट जो मिनिमम 50% जो है स्कोर करेंगे वो क्वालिफाई करेंगे इस टेस्ट को। आपको बता दें कि army public school PGT, TGT, PRT admit cards के बारे में, तो एडमिट कार्ड्स ऑनलाइन ही आपको मिलेंगे। कैंडिडेट्स वो डाउनलोड कर सकते हैं और प्रिंट ले सकते हैं। और ये जो एडमिट कार्ड्स होंगे ये आपको एग्जाम सेंटर पर एंट्री के लिए काम आएंगे, वहाँ पर आप इससे एंट्री कर सकते हैं जैसा कि अमूमन एग्जाम्स में होता है। एग्जाम रिजल्ट की बात करें तो रिजल्ट जो है वो वेबसाइट पर 30 दिन के अंदर डिक्लेयर कर दिए जाएंगे और एक बार जब रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा तो पोर्टल से वो इंडिविजुअल स्कोर कार्ड भी आपको मिल जाएंगे वहाँ पर। और अगर आप स्पेशल रिक्वेस्ट करते हैं जो कि पेमेंट आपको उसके लिए स्पेसिफिक करना पड़ेगा, एडमिनिस्ट्रेशन चार्ज उसके लिए लगेगा। आपको बता दें कि आर्मी पब्लिक स्कूल के लिए अगर आप स्कोर कार्ड लेना चाहते हैं तो स्कोर कार्ड जो है सक्सेसफुल कैंडिडेट्स के लिए अवेलेबल होंगे रजिस्ट्रेशन पोर्टल पर एग्जाम के बाद, और वो वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और the card will be valid for life provided the candidates take up teaching position in any CBSE recognise school within 3 years of issue of score card. साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें तो किस तरह से अप्लाई करना है, तो 1 अक्टूबर से आपको जो है रजिस्ट्रेशन कराना होगा। आप एलिजिबल होने चाहिए, आप अप्लाई कर सकते हैं जो army welfare education society A P S hyphen C S B dot in पर जाकर के, जो कि 20 अक्टूबर लास्ट डेट है शाम के 5 बजे तक। आपको यहाँ पर एग्जामिनेशन फीस जो है वो 500 रुपये की देनी होगी। अगर आप डिटेल में पढ़ना चाहते हैं इस नोटिफिकेशन के बारे में तो आपको यहाँ पर हाइपर लिंक दिया हुआ है, आप उसको चेक कर सकते हैं। जैसे ही आप क्लिक करते हैं रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन पीडीएफ पर तो ये आपको रिडायरेक्ट कर देगा इस पेज के ऊपर। यहाँ पर आप पूरी जानकारी ले सकते हैं डिटेल में और पीडीएफ को डाउनलोड भी कर सकते हैं। इसके अलावा आपको हमने यहाँ पर टीचर रजिस्ट्रेशन लिंक भी दिया हुआ है, आप इस हाइपर लिंक पर क्लिक करेंगे ये आपको रिडायरेक्ट कर देगा और इस वेबसाइट पर आप जाकर चेक कर सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट इसी तरह से हमने आपको हाइपर लिंक में प्रोवाइड की हुई है। तो दोस्तों ये थी जानकारी army public school teacher recruitment 2020 से रिलेटेड, जहां पर 8000 PRT, TGT और PGT पोस्ट के लिए जॉब्स निकाली गई हैं। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई तो इस जानकारी को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करें Jagran Josh डॉट कॉम।